Hello dear friends, welcome to knowledge review classes. आप सभी को बता दूं कि बिहार शिक्षक भर्ती 2.0 का फॉर्म कैसे भरना है, हम Step by Step देखेंगे, लाइव आपको दिखाऊंगा कि कैसे भरना है। सबसे पहले हमें BPSC के साइट पर जाना है, ऑनलाइन जो ये ऑप्शन देख रहे हैं ऑनलाइन, इस पर हमें क्लिक करना है। कैसे, इस पर जैसे मैं क्लिक करूँगा तो ये पेज ओपन होगा, ठीक है, BPSC ऑनलाइन वाला। तो इसको हम क्लिक करेंगे ताकि हम फॉर्म भर सकें। इसको हम करेंगे एक नए साइट पर ले जाया जाएगा, ठीक है। अब ये नया पोर्टल खुल गया है, इस पोर्टल पर हमें जाना है। इस पोर्टल पर ये देखिए ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन लिखा हुआ है, इसको हम नीचे स्क्रॉल करके लाएंगे। तो जैसे ही नीचे स्क्रॉल करके लाएंगे तो आपको कुछ चीज़ें दिख रही है जिसको मैं जूम कर रहा हूँ ताकि आपको समझ में आ जाए क्या क्या। देखिए आपका रजिस्ट्रेशन स्टार्ट है पाँच तारीख से, पाँच नवंबर से स्टार्ट है और चौदह नवंबर लास्ट डेट है फॉर्म भरने की, और फी पेमेंट करने की भी लास्ट डेट है, ठीक है। अब एक चीज़ मैं बता दूँ, यहाँ पर डाउनलोड है आपके क्या क्या लिखा है यहाँ पर, देखिए वो ध्यान दीजिएगा, एडवर्टाइजमेंट सारी चीज़ें लिखी, और ये जो दिख रहा है आपको अप्लाई ऑनलाइन, इसको क्लिक करेंगे तभी हम फॉर्म भर पाएंगे। अब ये आपका फॉर्म ओपन हो चुका है, रजिस्ट्रेशन फॉर्म खुल चुका है। अब इस रजिस्ट्रेशन फॉर्म में क्या क्या फिल करना है वो देख लीजिए आप, ताकि आप समझ जाएँ। देखिए इसमें सबसे पहले कैंडिडेट का नाम लिखना है। कैंडिडेट का नाम जैसे मान लेते हैं कि किसी कैंडिडेट का नाम है रोहित कुमार यादव, ठीक है, रोहित लिखेगा पहले नंबर, दो मिडिल में लिखेगा कुमार लिखेगा, लास्ट में लिखेगा यादव लिख देगा, ठीक है। अगर किसी का नाम मान लेते हैं कि सरिता देवी है, सरिता देवी, ठीक है, तो इसमें पहले नाम में सरिता लिखेगा और ये लास्ट कैंडिडेट का लास्ट नाम है देवी, इसमें लिखेगा। अगर मिडल नेम अगर आपके आता है तभी लिखिएगा, अगर नहीं है आता है तो मत लिखिएगा। जैसे एक बार मैं फिर बता दूं कि अगर मान लें किसी का नाम है रोहित कुमार यादव, तो रोहित इसमें लिखिएगा, कुमार इसमें लिखिएगा, यादव इसमें लिखिएगा। अगर मान लें किसी का रोशन यादव नाम है तो रोशन इसमें लिखिएगा, यादव इसमें लिखिएगा, मिडल वाला छूट जाएगा, ठीक है। अब फादर नेम अपना पूरा लिख लीजिएगा, फादर का नेम जो भी हो पूरा इसमें मेंशन करिएगा। अगर आप शादीशुदा हैं महिलाएं, अगर जो भी विवाहित महिलाएं के लिए है, अगर हस्बैंड का नाम लिखना चाहते हैं तो आप लिख सकते हैं। और उसके बाद मदर नेम में अपना पूरा इसी में लिखना है। हाँ, एक चीज़ और ध्यान दीजिएगा, आधार कार्ड ही इसमें आप डालिएगा नंबर, क्यों, इसका रीज़न क्यों है, क्यों बता रहा हूँ। देखिए अगर आप पैन कार्ड करते हैं तो इसमें कुछ देखिए ये लिख कर आएगा, जैसे मैंने पैन कार्ड पर क्लिक किया तो क्या लिख कर आ रहा है, ten digit PAN card number डालना है और साथ में आपको दो सौ रुपये पर पोस्ट बिल भी एक्स्ट्रा चार्ज होगा। तो हमें ये नहीं करना, इसलिए हमें क्या करना है, आधार कार्ड करना है। आधार कार्ड जैसे ही इसमें नंबर फिल कर लेंगे उसके बाद आप पीडीएफ आधार कार्ड का अपलोड कर दीजिएगा, जो सौ के बी से कम का होना चाहिए, ठीक है। सौ के बी से कम का होना चाहिए पीडीएफ किसी भी हालत में, तभी अपलोड करिएगा, ठीक है। सौ के बी से लेस देन होगा, ठीक है। और एक चीज़ और बता दूं, ये पीडीएफ में जब आप आधार कार्ड करेंगे, दोनों जो आपका आधार कार्ड होगा, पहला पहले साइड और बैक साइड दोनों का एक ही पेज पर प्रिंट होना चाहिए, कुछ इस तरह, जैसे फॉर्मेट आधार कार्ड का ऐसा होता है ना, तो इस तरह, समझ गए। अगर इस तरह नहीं है तो आप दोनों आधार कार्ड का फ्रंट और बैक दोनों इस तरह से लगाकर स्कैन करके ही अपलोड करिएगा। ये नहीं कि आप पहला पेज अपलोड कर दिए बाकी बैक वाला नहीं किए, तो इससे प्रॉब्लम हो सकती है, ठीक है, क्योंकि bpsc आपको दोबारा मौका नहीं देगा किसी भी डॉक्यूमेंट्स में करेक्शन के लिए। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। अब आधार कार्ड के बाद आप अगर आप सिटीजन हैं इंडिया के तो यस करिएगा, ऑब्वियस सी बात है इंडिया के सिटीजन है तो यस करेंगे ही, तो यस करिएगा इस पर। उसके बाद अगर आप बिहार के परमानेंट रेसिडेंट्स हैं तो आप यस करेंगे तो आपका सब डिटेल भरने के लिए आ जाएगा। जैसे परमानेंट रेसिडेंस सर्टिफिकेट डिटेल डालना होगा, इसमें सर्टिफिकेट नंबर हुआ, कब ये इशू हुआ वो डालना है, और सर्टिफिकेट जो परमानेंट रेसिडेंस पीडीएफ है उसको अपलोड करना होगा, ठीक है। अगर आप कोई रिजर्व कैटेगरी में बिलोंग करते हैं तो यस करेंगे, तो यस करने के बाद जैसे ही करेंगे तो आप किससे, ई डब्ल्यू एस से है या फिर एस सी है, ओ बी सी है, ये किससे है ये, ठीक है, किस कास्ट से वो मेंशन करना होगा। उसके बाद सर्टिफिकेट नाम ये सब मेंशन करना होगा। अगर जो भी कैंडिडेट अगर इससे में नहीं है तो सीधे से नो पर करेंगे। क्या करेंगे, जैसे ही आप, एक मिनट, आप जैसे ही इस पर नो करेंगे, किस पर, बिहार के रेजिडेंट्स पर, आप बिहार के रहने वाले नहीं, यानी दूसरे स्टेट वाले अगर अप्लाई कर रहे हैं तो नो कर दीजिए, ठीक है। उसके बाद करेंगे तो सारी चीज़ें ख़त्म हो जाएगी, ठीक है। तो अब इस पर आपको कोई ऑप्शन नहीं मिले, इस पर कुछ क्लिक करेंगे नहीं होगा, ये सारी चीज़ें बंद हो गई। ये बाहर वालों के लिए, मतलब जो जनरल कैटेगरी में आते हैं उनके लिए। अब हम बात करते हैं मैरिटल स्टेटस में, आप जैसे मैरिड हैं तो मैरिड पे करिए, अगर आप अनमैरिड हैं तो अनमैरिड, अगर अदर हैं तो अदर पे करिए। तो जो देखिए हम अनमैरिड पे करेंगे। उसके बाद जेंडर में आपको करना है, मेल है, फीमेल है और थर्ड है तो मेल पे करेंगे। अगर ये देखिए बोल are you a grandson या grand daughter of freedom fighter as per advertisement, मतलब कोई भी है जो स्वतंत्रता सेनानी से बिलोंग करता है तो कोई, तो वो मेंशन कर सकता है, यस कर सकता है, नहीं तो कोई बात नहीं, ठीक है। और यहाँ पर देखिए are you an ex serviceman का मतलब होता है कि क्या पहले भी आप कभी आर्मी, नेवी, एयरफोर्स में काम किए हैं। अगर यस, जैसे ही आप यस करेंगे तो सारे डिटेल आपको देना होगा, सर्टिफिकेट नंबर ये सब। अगर नहीं तो नहीं पे कर दीजिए। आगे आइए, देखिए आपने किसी पंचायती राज संस्था एवं नगर निकाय स्थानांतर्गत नियुक्ति एवं कार्यरत शिक्षक हैं तो यस, अगर नहीं है तो नो पर करिए। जैसे ही यस करेंगे तो ये डिजिग्नेशन या पोस्ट ऑफिस ये सब ओपन हो जाएगा, सर्टिफिकेट अपलोड करना हो जाएगा, नहीं तो नो पर करिए। आगे बढ़िए, अब आता है क्वालिफिकेशन की बात कि अपनी आपकी शैक्षिक प्रशैक्षणिक योग्यता के अनुसार इसमें क्या है, प्रशैक्षणिक, प्रशैक्षणिक की बात किया जाए तो देखिए सबसे पहले मैं बात करूं, अगर आप, अ, सिक्स टू एट अप्लाई कर रहे हैं तो पहला ऑप्शन क्लिक कर दीजिएगा, ठीक है। और मान लें केवल कंप्यूटर विज्ञान विषय के अभ्यर्थी जो प्रशैक्षणिक योग्यता रखते हैं उसके लिए ग्यारह बारह के लिए है। केवल संगीत विषय के अभ्यर्थी जो प्रशैक्षणिक योग्यता अथवा बीएड आदि धारक नहीं है ग्यारह से बारह के लिए, संगीत, ललित कला या नृत्य के लिए नौ से दस के लिए, विशेष विद्यालय अध्यापक नौ से दस के लिए।
बाकी जितने भी लोग हैं, बीएड हैं, बीएलएड हैं या B T B A B A B A Ed हैं या फिर बीएससी एड हैं, ये सारे से सारे लोग जो भी डिप्लोमा धारा के जो भी हैं, सभी वर्ग के संबंधित विषय के लिए है, ये क्लिक कर सकते हैं अगर आप सिक्स टू एट अप्लाई कर रहे हैं तो, ठीक है। अब आता है सबसे मुद्दा कि बच्चे परेशान होंगे कि सर आपके द्वारा उत्तीर्ण पात्रता और दक्षता परीक्षा में क्या डिफरेंस है, ये बताइए सर, ये किस चीज़ का है, केवल दक्षता में अप्लाई करें कि पात्रता में करें या दक्षता पात्रता दोनों में करें। देखिए आपको बता दूं कि कुछ चीज़ें हैं, जैसे यहाँ पर लिखा है दक्षता परीक्षा 2012 से पहले जो पेपर होते थे उसको दक्षता परीक्षा कहते थे, ठीक है। और उसके बाद जैसे अभी जो होते हैं पात्रता, जैसे CTET हो रहा है पात्र है, पात्रता परीक्षा में आता है। तो हम अगर आप नए, अगर आपने CTET दिया है तो आप पहले पे क्लिक करेंगे। किस पर करेंगे? पहले पे क्लिक करेंगे। जैसे पहले पहले पे क्लिक करेंगे तो ये ऑप्शन खुल के आ जाएगा, जिसमें आ जाएगा कि आप इनमें से किसके पात्र हैं, मतलब कौन सा एग्जाम दिए हैं, पात्रता या दक्षता है। तो देखिए यहाँ पर बच्चे बहुत सारे लोग हैं। देखिए हम CTET, अगर आप CTET पेपर अपीयर्ड हुए हैं, जैसे CTET पेपर टू, क्योंकि हम अप्लाई कर रहे हैं सिक्स टू एट तो CTET पेपर टू मांगेगा, या फिर बीटेट पेपर टू आपने क्वालिफाई किया तब भी अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। और इस सेक्शन में वे लोग भी अप्लाई कर सकते हैं जो नाइन टेंथ यानी टीजीटी में अप्लाई करना चाहते हैं बिहार में। अगर माध्यमिक शिक्षक पात्रता या स्टेट फर्स्ट क्वालिफाई किए तो वो भी कर सकते हैं। अगर स्टेट वन टेन ईयर एग्जाम्पशन ये जो इस लैंग्वेज से किए हैं, ध्यान दीजिएगा, या इस लैंग्वेज में से किसी भी से किए हैं तो ये अप्लाई कर दीजिएगा, ठीक है। अगर मैं बात करूँ बिहार या स्टेट पेपर सेकंड की बात किया यानी पीजीटी की बात किया जा रहा है, या स्टेट अगर पेपर सेकंड क्वालिफाई किए हैं तो ग्यारह बारह के लिए हो गया, या स्टेट सेकंड इन लैंग्वेज के लिए है, या स्टेट या स्टेट सेकंड इन सब लैंग्वेज के लिए, ठीक है। इनमें से आप जो भी हैं वो कर सकते हैं। और ज़्यादातर हम जहाँ तक अगर मैं मान के चल रहा हूँ कि बच्चे जो हैं जनरल कैटेगरी से, अगर वो आ, क्योंकि बीएड किए हुए कैंडिडेट जो लोग बीएड किए हैं प्लस ग्रेजुएशन किए हैं वो सिक्स टू एट अप्लाई करेंगे, ठीक है। इस वाले को टिक करेंगे क्योंकि CTET पेपर टू क्वालिफाइड होगा उनका। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब देखिए CTET पेपर सेकंड की बात कर रहा है या फिर बीटेट पेपर सेकंड की बात कर रहा है, तो इसका आपका सर्टिफिकेट नंबर आपको डालना होगा, यहाँ पर इशू डेट भी मेंशन करना होगा और यहाँ पर इसका पीडीएफ यहाँ अपलोड करना होगा। ध्यान रखिएगा, पीडीएफ अपलोड करना होगा। अब इसके बाद आप इनमें से किस विद्यालय अध्यापक की अनिवार्यता अर्हता रखते हैं, यानी आप किस विद्यालय में अप्लाई करें, शिक्षा विभाग के विद्यालय अध्यापक के लिए कर रहे हैं या फिर कल्याण विभाग के पिछड़ा एवं अति पिछड़ा वर्ग के लिए। अगर आप जनरल हैं, अदर स्टेट से या फिर कोई भी है, तो भाई शिक्षा विभाग के अंतर्गत अप्लाई कर रहे हैं। ये उन लोगों के लिए जो अदर स्टेट से बिलोंग करते हैं, शिक्षा विभाग के लिए अप्लाई कर सकते हैं। बाकी जो बिहार के रहने वाले हैं वो अपना देख लीजिएगा, कल्याण विभाग में कितनी सीटें हैं उसके अकॉर्डिंग ही अप्लाई करिएगा। हालांकि इस पर वीडियो मैंने बना दिया और देख सकते हैं आप, ठीक है। और देखिए अब इसके बाद जैसे मैंने इसको सिलेक्ट किया, उसके बाद आपको आएगा सब्जेक्ट्स कॉम्बिनेशन, इस सब्जेक्ट्स एक चुनना होगा। ये लैंग्वेज पेपर है, आपको बता दूं कि ये जो लैंग्वेज पेपर है इसमें, ठीक है, इसमें लैंग्वेज पेपर है, ध्यान से देखिएगा। इसको मैं जैसे ही क्लिक करूंगा, क्योंकि लैंग्वेज पेपर है इसमें आएगा, ठीक है। इसको आप जैसे ही चेक करेंगे तो इसको लैंग्वेज पेपर आपको देखने को मिल रहा है, ध्यान से देखिए। हिंदी क्या लिख रहा है यहाँ पर, हिंदी लिख रहा है, ठीक है।
यहाँ पर देखिए खुल रहा है, हिंदी लिख के आ रहा है, हिंदी क्या लिखा है, उर्दू, बांग्ला, हिंदी, इनमें से कोई भी लैंग्वेज आप सेलेक्ट करना चाहते हैं जो भी आपकी कंफर्टेबल है उसको ले सकते हैं। अगर मान लीजिए कोई भी कैंडिडेट है जिसने हिंदी लिया, क्या लिया है, अगर हिंदी लेते हैं तो आपको बता दूं कि तीस क्वेश्चन आएंगे, तीस में से एक लैंग्वेज जो आएगा जिसमें से बाईस क्वेश्चन आपके हिंदी के होंगे, ठीक है, बाईस क्वेश्चन आपके हिंदी से होंगे अगर मैं हिंद, आप हिंदी लेते हैं तो, और बाकी आठ आपके इंग्लिश रहेगा बाय डिफ़ॉल्ट, ठीक है। इनमें से जो लेना आप ले सकते हैं, हम हिंदी लेंगे तो हम हिंदी पे क्लिक करते हैं, ठीक है। उसके बाद अपना डेट ऑफ बर्थ यहाँ मेंशन कर सकते हैं। देखिए एक चीज़ मैं बता दूं, यहाँ पर प्रॉब्लम आ रही होगी अगर आप फॉर्म भर रहे हैं तो मैं प्रॉब्लम क्या आ रही है वो भी बता दूं, क्योंकि आपको समस्या होगी। जैसे आपने मान लेते हैं कि आपने डेट ऑफ बर्थ भरा, ठीक है, अब यहाँ कुछ लिखा है, एक मिनट इसको मैं देख लेता हूँ, कुछ इसमें शैक्षिक योग्यता, हाँ इसको मैंने क्लिक कर दिया, ठीक है। अब सर्टिफिकेट नंबर ये सब हो गया। डेट ऑफ बर्थ अगर आप फिल करते हैं यहाँ पर, तो डेट ऑफ बर्थ जैसे ही आप इंटर करेंगे यहाँ पर, तो एक चीज़ देखिए सात मंथ, अब मैंने मंथ यहाँ मेंशन कर रहा हूँ, ध्यान से सुन देखिएगा, ठीक है, दस कर दिया मेंशन मैंने। उसके बाद यहाँ पर कर देता हूँ, ठीक। सो प्रॉब्लम कहाँ आएगी देखिए मैं बता दूँ, कभी-कभी क्या होता है ये वाला सेक्शन जो है नहीं लेता है, ठीक है, कभी-कभी आपको ये वाला सेक्शन नहीं लेगा, कभी-कभी ये वाला सेक्शन नहीं लेगा, तो घबराइएगा मत उसको। अब फॉर्म जो है कोशिश करिए कि अर्ली मॉर्निंग अगर भर सके भर सके, ऐस, ऐसे समय भरिएगा जब ट्रैफिक कम हो, ठीक है। उसके बाद अपना एड्रेस यहाँ मेंशन करेंगे, जैसे ही एड्रेस आप डालेंगे यहाँ पर अपना एड्रेस डाल लीजिएगा, जो भी हो, पोस्ट, विलेज, डिस्ट्रिक्ट जो भी डालना, उसके बाद डिस्ट्रिक्ट पिन कोड, पिन ये सब डाल लीजिएगा, और परमानेंट एड्रेस ये दोनों डाल दीजिएगा। उसके बाद आपका ईमेल आईडी मांगेगा, ईमेल आईडी यहाँ डालिएगा, कंफर्म ईमेल आईडी करिए, उसके बाद वेरीफाई करिएगा, उसके बाद यहाँ मोबाइल नंबर डालिएगा, फिर ओटीपी पर ओटीपी यहाँ मेंशन करिएगा, कैचअप इंटर करिएगा। जैसे आप कर लेंगे उसके बाद सबमिट रजिस्ट्रेशन कर देंगे। जैसे आप सबमिट रजिस्ट्रेशन कर देंगे तो उसके बाद आपको क्या लिख कर आएगा मैं बता दूं कि आपका रजिस्ट्रेशन नंबर दे देगा, ठीक है। उसके बाद आपका पासवर्ड प्रोवाइड कर देगा, registration number, password, form number, ये सब आपको देखने को मिल जाएगी स्क्रीन पर। उसको उसका मेल भी आपके मोबाइल नंबर पर आ जाएगा। हालांकि इस चीज़ को अपने कॉपी पर नोट डाउन कर लीजिएगा, क्योंकि फर्दर कम्युनिकेशन के लिए, यानी क्योंकि कोई ज़रूरी नहीं कि मोबाइल में जो चीज़ रखें, कभी मोबाइल किसी भी कारण से अगर डिलीट हो गई या वो इन्फॉर्मेशन तो दिक्कत हो जाएगी, इसलिए आप अपने एक डायरी पर लिख लीजिएगा। उसके बाद आप अपना फ़ी पेमेंट कर सकते हैं, समझ गए। अब हमें नहीं लगता कि आपको कोई डाउट्स होगा फॉर्म भरने में, समझने में। मेन दिक्कत बच्चों को आ रही थी इसी चीज़ में कि क्या चीज़ की दिक्कत है, पात्रता और दक्षता। पात्रता उसको बोलते हैं जैसे ctet वाले करते हैं, बाकी दक्षता जो यहाँ पर लिखा भी है जिसको आप देख सकते हैं अच्छे से, बोला है कि दक्षता परीक्षा वर्ष 2012 से पूर्व नियुक्त एवं कार्यरत शिक्षक के लिए होता है, दक्षता परीक्षा इनके लिए, ठीक है। लेकिन पात्रता परीक्षा इनके लिए जो ctet दे रहे हैं, आप अभी ctet दिए होंगे उनके लिए। तो फिलहाल हमारे हिसाब से जानकारी जो भी दी गई आपको समझ में आ गई होगी। अगर कोई डाउट्स हो तो आप कमेंट्स करके पूछ सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, अपना ध्यान रखिए, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए और फॉर्म को सही तरीके से भरिएगा। हम आशा करते हैं कि आप लोग फॉर्म सही तरीके से भरेंगे और एक बार नहीं, दो बार नहीं, तीन बार देखकर भरेंगे, लेकिन गलत नहीं भरेंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, अपना ध्यान रखिए, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए, धन्यवाद।